चालू चाले नील गागानका उड़ी करे चाले गरे श्वेत पभनका उड़े करे चाले करे श्वेत पभनका चाले नील गागनका सामान पांच वो चैनी दो बार चैरो की गिरार्थ भगामैं एक गहरी सास लेकर साब बुला बाय जादू सा है कोचे सावामैं चन जट से दूर हूँ, पड़ो से की पीटी नी सुनिया चाब करो जो करना नी डरना कुछ अभी भी सोचे का सोचे के दुनिया दैने दो या चाना मुझे घर नहीं, इनको वेचारों की है जड़वाई ये जो चम गितारे मेर पे पूरी राधर प्रकृती साथ आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल के हवन 11 पर सो गाइज यह मेरा सेकेंड विलॉग है और जो आज का हमारा ट्रिप है वो हमारे गाउन तुंगेश्वर से बदानगडी का है आपको मैं बता दू कि जो बदानगडी टेमपल है वो उत्राखंड के चमली जिल्ले के थ्राली विलॉग में पढ़ता है जो मेरे पीछे का व्यों दिखाए दे रहा है वह लोल्टी और हम चलेंगे बाइक से तो और मैं आपको इस टैप बता दू अपने वह जो है कि फैस सब्सक्राइब की जड़नी स्टार्ट हो जाएगी सो गाइस मिलते हैं आगे आप गाइस हम पहुछ चुके हैं रोड पर और यह सामने का वियो दिख रहा है यह थाला है और इसके बगल पर लोल्टी हमारे कुछ दोस्त हमारा वेट कर रहे है आगे तो मिलते हैं और यह पे लोल्टी मार्केट है और चुकेया तो गाइस यहां पर हमें हमारा स्कॉट में चुका है और हमारा पुरा स्कॉट यहां पर यहां पर हमारी गारी यह बाइक्स इनमें बदान गड़ी का सब पर पूरा करेंगे तो गाइस अभी हम जा रहा है बाइक में हम पूर्ट पाउस गया है थाला यहां पर कर नाम है थाला और हमारे ड्राइवर हुए रावल रावर और पूर्टी के राइडिंग तो गाइस दो बाइकी लोग पीछे से आरे हमारे और मिलता है और अगे तल्वारी पाउस के अजय हम पहुच गय है तल्वारी मार्केट पाउस पूंग नाल और यहां से बाइस तो गड़ाल मंडल का लाश्ट दिगरी गॉलेज पर पास सिदे शुत बाइसके बाहरे हुआस सिदे 17-80 km आगे उमाल मंडल में आपका डिगरी कॉलेज परता हैचे तो गद्वाल मंडल तो यहां पे हम पोजोता है तल्वारी जो कि ज्यादा वड़ा मार्केट हो नहीं है यहां के लिए ठीक ठाग मार्केट है यहां पोजोता है तल्वारी प्पीड संवार्ण पूपोरियान है कर दो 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 कर झाल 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 आप देख सकते हैं, यहां पार एक दावब कीए है और यहां पार खुट आना काते हैं, आने जाने वाली हैं तो यह जबह आपका और कभी भी आओगे तो यहां से उपर को ने ले लिए ले ले लिए ले लिए अब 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 हुआँ अब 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 करने परिदानों से फयात भाप कर दो ऌने करें में परे हैं एंगे एंग ट्था करें एंग बशड़का मैं एंगे हैं में एंगड़ी तब हैं तो हम पाउचुका है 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 झाल झाल तो फाइनली हम पाउच गए हैं मंदिर के सेकेंड गेट पर और बागी कभी हो हम आगे दिखाएंगे आपको फाइनली हम पाउच चुके हैं मंदिर में और आप यहां का व्यू देख सकता हैं झाल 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 जंस प्राइब पूजिए है आगई रसरी सिप्वी यहां पर जुह है माता महाना जावान संक्र जलिक्डडा करते वह संद्धिये और जब रिशी जी यहां पर गूम ते गूम ते सस्तार पर आगे तो माता पारुथी और भूब श्टार जेलिक्रडा करने थे तो माताजी नहीं जैसे ही आँगिरसरी शी को देखा तो लग्ज़ा नहीं सूचोंने को तो माताजी रिज्चे करता लाग में दुट गई और आंगिर भग्वान संक रीज़र आगे अही महादी को चूने गए तो उसके बाद जो है अभी राजगड़ी की और ये बदान गड़ी के उपर पर और इस एडिया का ये टॉप एस्ट एरिया है जो की समूद्र तल से 7000 जान फिट तर्विव देखो आगे हैं जान है कर दो जान जान इल गड़ां को चलू चले, मील गगन्क। उड़ी करे, जले, करे, श्वैद गवन्क। उड़े करे चड़े करे श्वेद का वनका चनौ चरे नील लगा गनका चनौ चरे नील लगा गनका जा आज उन गुफाओं में है चंदा जाके पीछे चिपटा रात इन पहाडों के चमकता जुगनू जैसे तारे लात इन फिजाओं में लपक के बांदा मैंने पीता छाक छोड़े चिला मुझे किस किस ने क्या क्या कहा बठक तारा में सिर्फ हवारा मैं एक बादल में चलता रहा गगन बरस पड़ा तो आवा जा चले नील लगा गनका तो गाइस यह नीवाल और यहां से आगे क्वाल्डम फिली स्टेशन है यहां पर और यह गोपे वो गरूड अगर ज्यादा बारिस लग गए तो रोल भी वेकार हो जाएगी और ऐसे भी रोल की बहुत बेकार कंडिशन होगी है बारिस तम्टम पर ऊड़ में रेकार कंड बार इनकार कंड़ यह जाएगी है जालो जाले मेल गगन का जालो जाले मेल गगन का मंदिर से वापास आ चुके हैं और मैं आपको बता दो कि यहां पर मान्यता है कि एक साथ तीन पत्थर ठेकेंगे और उसके बाद तीनों पत्थर वहाँ पर अटक गए तो उसकी विसेश पूरी होती है को